हरे कृष्णा हरि बोल। चलिए देखते हैं आज की रीडिंग। आज की रीडिंग में देखने वाले हैं कि आपके SPOUSE की Sansein जब आपको अपने बहुत ही क्लोज फील होंगी, वो मोमेंट कैसा होगा लिटरली, और उस मोमेंट में आप डर जाओगे, घबरा जाओगे, शर्मा जाओगे, क्या होगा <laughs> ये देखेंगे। लास्ट में आप श्रीमती राधा रानी का संदेश, प्रिया जू का संदेश ज़रूर से देखिएगा। तो चलिए let's see, start करते हैं आपकी रीडिंग। पाइल वन है हमारे पास जून, सितंबर, दिसंबर, फरवरी, अप्रैल, अक्टूबर, और पाइल टू है हमारे पास जुलाई, अगस्त, नवंबर, जनवरी, मार्च में। आप इंट्यूटिवली भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं मिलूँगी आपको आपकी रीडिंग में। राधे राधे पायल वन। चलिए देखते हैं आज की रीडिंग। Let's see, आपके फ्यूचर SPOUSE की जब Sansein आपको बहुत करीब से महसूस होंगी तो वो मोमेंट कैसा होगा लिटरली। Let's see, आप सांस भी ले पाओगे कि नहीं, <laughs> डर जाओगे, घबरा जाओगे या शर्मा जाओगे, ये देखने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले भगवान जी का नाम लेते हैं, फिर रीडिंग करते हैं शुरू। Justice, Seven of Pentacles, King of Cups, the Devil, the Empress, Seven of Cups, Six of Swords and the Ace of Cups. Wheel of Fortune and the Queen of Pentacles. Wow. So basically क्या है कि ना अभी आप दोनों की कुछ कहा सुनी हो गई है, क्योंकि we have the Devil card here and the Seven of Cups. कुछ कहा सुनी हो गई एंड सेवन ऑफ पेंटिकल्स भी है, जिस वजह से आप उनसे बहुत नाराज़ हो और आप इतने नाराज़ हो कि आप उनके पास बैठना भी नहीं चाहते हो, आप उनसे बात भी नहीं करना चाहते हो। वो आपको कुछ मनाए नहीं, आप उनको कुछ मौका दो तो वो आपको मनाए ना, लेकिन आप उनसे भी बात ही नहीं करना चाहते क्योंकि आपका मन बहुत ख़राब हो गया है। आप उन्होंने उनकी ना किसी बात से आप हर्ट हो गए या फिर उन्होंने पहली बार आप पर थोड़ा सा चिल्ला कर बोला, तो मतलब आप हर्ट हो गए कहीं ना कहीं। उनको भी बहुत हर्ट हुआ कि यार वो ऐसा कैसे आपसे बोल गई, कैसे ऐसे आप पे शाउट कर गए। हो जाता है ना कभी कभी हम गुस्से में इतना होते हैं ना कि हम हम बोल देते हैं, थोड़ा सा ऊँची आवाज़ में बोल देते हैं, ऐसा जनरली सबके साथ होता है। तो ये मोमेंट पहली बार आप दोनों के साथ हुआ होगा जहाँ पर वो भी परेशान है, आप भी परेशान हो। देखो जहाँ पे वो भी परेशान है और आप भी परेशान हो। वो मना रहे हैं, वो सोच रहे हैं आपको कैसे मनाएं, आप सोच रहे हो कि आ, मतलब आप आप मूड में ही नहीं हो बात करने के, आप बहुत सैड हो। आप सोच रहे हो कि क्यों हुआ ऐसा, आखिर आखिर ऐसा क्यों हुआ, आप ऐसा सोच रहे हो। दोनों ही परेशान हो। रात का वक्त है, घर में सब सो चुके हैं, सब के सब, सिर्फ क्लॉक साउंड आ रहा है, बहुत ज़्यादा अंधेरा भी और छोटा सा लैंप जला हुआ, छोटा सा, जिससे कि एक कमरे में रोशनी होती रहे। पहले उनका दिल करता है कि लाइट जला लें, लेकिन वो सोचते हैं कि अभी आप नींद से जग ना जाओ। तो जब भी आप दोनों लड़ते होगे ना, आप दोनों को नींद तो आती नहीं होगी, ठीक है। ये आप दोनों के साथ होता होगा कि आप दोनों को ही नींद नहीं आती होगी, आप दोनों ही ना उल्लू रहते, उल्लू बन जाते होगे, नींद पूरे पूरे टाइम आपको नींद नहीं आती होगी, और सुबह फिर जब तक ये सॉल्व नहीं हो जाती ना बातें, तब तक नींद उड़ जाती होगी। तो पहले तो अपने काम में रहे, फिर जब आप इन्होंने आपको देखा ना कि आप बड़े सुकून से सो रहे हो और आपके बाल थोड़े थोड़े ऐसे आगे आ रहे हैं, कभी आपको सोने में दिक्कत ना करें, तो ऐसा आपके पास आए और हल्के से ना आपके बालों को ऐसे साइड करा, और ऐसा करते करते ना उनकी नज़र आप पे रुक गई। आप ऐसा हाथ करके सो रहे होगे तो उन्होंने ना आपका ऐसा हाथ पकड़ा हल्का सा। अब आप उनको पता है आप गहरी नींद में हो तो आपको क्या ही पता चलेगा, लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि आप जस्ट एक सोने की भी कोशिश कर रहे हो। तो आपका हाथ पकड़ा और कहा कि दिल चाहता है कि तुम ना इन्हीं हाथों से ना मुझे मारो, कि मैंने तुम पे ऐसा ऐसे कैसे शाउट करा, मैं कैसे चला गया। दिल चाह रहा है कि ये जिन जिन हाथों से मैंने तुम्हारे हाथ पकड़े ना, इन हाथों को ही तोड़ दूँ। मुझे तुम पे ऐसे नहीं चिल्लाना चाहिए था। तुम मुझसे बात नहीं कर रहे हो, तुम मुझसे बात नहीं कर रहे हो, लेकिन मैं तुम्हें मनाना चाहता हूँ, मनाना चाहती हूँ, मैं अपनी गलती की माफ़ी मांगना चाहती हूँ, चाहता हूँ। हाँ मुझे पता है मैंने गलत किया है, लेकिन तुम भी तो जानो ना कि मुझे तुम्हारी कितनी फ़िक्र है। और जब तुम मेरी बात नहीं सुनते हो, नहीं सुनते हो, तो मैं हर बारी तो नहीं अपने आप को समझा सकता ना, कभी कभी तुम्हें भी समझना पड़ेगा मेरी जान।
तो किसी परवाह में आकर उन्होंने, उनका गुस्सा ऐसा आप पे आ गया जहाँ आपने उनकी नहीं सुनी और वो आपके भले के लिए बोल रहे थे, बोल रही थी। आपके थोड़ा सा करीब आते हैं, आपके हाथों को आराम से ऐसा दोबारा उसी पोजीशन में रखते हैं, पास आते हैं, कह रहे हैं कि जिस तरह से ये हवा तुम्हारे बालों को कभी आगे और कभी पीछे ला रही है ना, काश ऐसे ही तुम्हारा गुस्सा भी शांत हो जाए, बिल्कुल एक हवा की तरह, जो तुम्हारे मन को ठंडा कर दे, तुम्हारे दिल को ठंडा कर दे। और जिस तरीके से तरीके से ये जुल्फ़ें तुम्हारे चेहरे में आ रही हैं, एक पर्दा बना रही हैं, काश उसी उसी तरह से तुम मुझे अपने में लपेट लो और यूँ ही मैं तुम्हें पूरा ढक लूँ अपनी बाहों से, जिससे कि तुम्हारा प्यार सिर्फ मैं देख सकूँ और कोई नहीं। हल्का सा पास आते हैं। इस मोमेंट पे आपको उनकी ब्रीदिंग महसूस हो रही है, साँसें पहले आईब्रो की तरफ, फिर आँखों की तरफ, फिर गाल की तरफ और फिर होठों की तरफ। आपको इतना तो महसूस हो जाता है कि आपके वो बहुत करीब है, लिटरली बहुत करीब हैं। आपकी दिल की धड़कनें बहुत तेज़ हो गई हैं। आपके कंधे पर ऐसा हाथ रखते हैं हल्का सा, और जैसे ही आपको एक छोटा सा किस करने जा रहे होते हैं ना, वैसे ही आप एकदम से अपनी आँखें खोल लेते हो और आप आपके मूवमेंट से उनको पता चल जाता है कि आप जग गए और एकदम से वो चले जाते हैं, मतलब पीछे हो जाते हैं। आ, कुछ नहीं बोल रहे इस, इस टाइम वो वॉशरूम चले गए और आप थोड़ी देर बाद आए, आपकी तरफ नहीं देखा, आकर सो गए। ऑलमोस्ट पाँच छः मिनट बाद आपने कहा कि मुझे नींद नहीं आ रही, क्या तुम्हें आ रही है? सॉरी फॉर दिस, मैंने ऐसा करा। नहीं, मैंने पूछा तुम्हें नींद आ रही है? मुझे नहीं आ रही। जब तक ये दूरियां रहेंगी तब तक मुझे सुकून नहीं मिलेगा। क्या ये दूरियां ख़त्म हो सकती हैं?
आपकी तरफ मुड़े, उनका लिटरली उन्हें उनके आंसू आ गए, क्योंकि वो तरस जाते होंगे आपसे बात करने के लिए। और ये हो सकता है सिर्फ एक दिन की बात ना हो, कुछ दिन से आप उनसे ढंग से नहीं बात कर रहे हो, जब से ये बात हुई तरस गए थे आपसे ये बात सुनने के लिए। एकदम से आते हैं, ऐसे तेज़ी से आते हैं और आपको एकदम से सीने से लगा लेते हैं और आपको कभी माथे पे चूम रहे हैं, कभी आपके बालों पे चूम रहे हैं, कभी आपके हेयर्स, आपके टॉप ऑफ द हेड चूम रहे हैं, कभी आपके हाथों पे चूम रहे हैं, कभी आपके हाथ पकड़ पकड़ के अपने थप्पड़ मरवा रहे हैं कि ये थप्पड़ मारो मुझे, मारो मुझे, मारो मुझे, मारो, ये मैं गलत हूँ, मैं बहुत गलत हूँ। आप एकदम उनका अपना हाथ ऐसा ऐसा पकड़, ऐसा उनका हाथ पकड़ लेते हो, नहीं ऐसा मत करो, मेरे हाथ तुम्हें प्यार करने के लिए हैं, तुम्हें दुलार करने के लिए, मारने के लिए नहीं है। मुझे ये सज़ा मत दो। और जो मैंने तुम्हें दी उसका क्या? हाँ, लेकिन जो तकलीफ़ अब मैं तुम्हें दे रहा हूँ, दे रही हूँ तुमसे ना बात करके इतने दिन से, वो तो शायद उसके सामने बहुत, तुम्हारी बात तो इसके सामने बहुत छोटी है, तो शायद मैंने तुम्हें ज़्यादा तरसाया, तड़पाया। आपके होठों पे ऐसा हाथ रख देते हैं, बहुत करीब आ जाते हैं, आंखों में आंखें डाली हुई हैं, आप एकदम अपनी आंखें बंद कर लेते हो, उनकी sansein आपकी दोनों आंखों पे आप पे महसूस हो रही हैं। उंगली हटाते हैं और बहुत प्यार से ना, बहुत प्यार से सिर्फ और सिर्फ वो आपको टच करते हैं, अपने लिप्स से आपको टच करते हैं और फिर हल्का सा नीचे होकर आपके बिल्कुल आगोश में आकर बिल्कुल से चिपक के, इतने चिपक जाते हैं कि जैसे एक बच्चा होता है ना, बिल्कुल ऐसे चिपक जाता है, बिल्कुल ऐसा चिपक जाते हैं। और कहते हैं कि now this is my safe place, safest place in the world. ये जो जगह है ना, ये इतनी प्यारी है ना कि बस इन्हीं बाहों में लिपटा रहूँ, लिपटी रहूँ पूरी रात। अपने सीने से लगा के आप उन्हें ऐसा चिपका कर पूरा सो जाते हो ना, और जब सुबह उठते हो ना तो आप देख रहे होते हो कि वो बहुत गहरी नींद में है। आप उनकी बलाएँ लेते हो <laughs> कि आपकी नज़र ना लग जाए।
और आप जब खुद को, खुद का फेस देखते हो ना मिरर में, तो आप हंस देते हो और कहते हो कि शादी के बाद जो असली श्रृंगार होता है ना, स्पेशली एक औरत का, वो तो उसका पति का प्यार। इससे बड़ा श्रृंगार कुछ नहीं हो सकता एक औरत के लिए, जब उसका पति उसे इतना दिल से प्यार करे। और आज आप बहुत अच्छे से ड्रेसअप हुए हो उनकी खुशी के लिए, उनके लिए हाँ दिख रहा है। और जैसे ही वो आपको देखते हैं ना, उनकी सुबह बन जाती है, उनकी सुबह बन जाती है, उनकी आँखें चमक जाती हैं और उनकी दिन की शुरुआत बहुत अच्छी होती है। तो ये एक ऐसा मोमेंट होगा जहाँ पर आपको उनकी साँसें इतनी करीब से महसूस हुई और जब उन्होंने इतनी प्यारी बातें बोली ना कि काश वो आपका पर्दा बन जाए कि सिर्फ वो आपका प्यार जो आप उन्हें कर रहे हो वो खुद देख सकें और कोई नहीं। जैसे ये जुल्फ़ें तुम्हारे चेहरे की खूबसूरती को ढक रही हैं, वैसे मैं एक पर्दा बन के तुम्हारे प्यार की खूबसूरती सिर्फ मैं देख सकूं और कोई नहीं। ये मोमेंट बहुत ज़्यादा ऐसा आपको अच्छा लगा होगा। और बेसिकली ना ये फीलिंग्स हैं इनकी, चाहे वो ऐसा एक्सप्रेस करें, चाहे वो अपने मन में सोचें, लेकिन जब भी उनकी साँसें आपको अपने करीब महसूस होती होंगी ना, आपके दिल की धड़कन बहुत तेज़ होती होगी। और ऐसा ज़्यादातर तब होता होगा जब आप अनकॉन्शियस हो या आप सो रहे हो मतलब, या आप प्रिटेंड कर रहे हो कि आप सो रहे हो, तब वो थोड़ा आपके ऐसा करीब आ जाते होंगे कभी-कभी ऐसा। या जब आप उनसे बात नहीं कर रहे हो तो अपनी बात कहने के लिए आप कितना करीब आकर आपसे बात करा करते होंगे, क्योंकि आप सो रहे हो तो वो अपने दिल की बात कर सकते हैं, क्योंकि जब आप जगोगे तो आप उनसे बात ही नहीं करोगे। ऐसा कभी-कभी हुआ करेगा, नॉट एवरी टाइम बट हाँ कभी-कभी, जब आप उन्हें बहुत तरसाया करोगे तब। ये था आज का एक बहुत ही ब्यूटीफुल टॉपिक। आई होप ये इतनी रोमांटिक लविंग फीलिंग्स आपको समझ आई होंगी। कहीं ना कहीं जस्टिस का कार्ड आया है, चाहे आप दोनों खुद एक दूसरे पर कितना गुस्सा कर लो, लेकिन कभी भी एक दूसरे का बुरा नहीं कहोगे, बुरा नहीं चाहोगे, एक दूसरे को बुरे अपशब्द नहीं बोलोगे, एक दूसरे को डिसरिस्पेक्ट नहीं करोगे। आप दोनों की लड़ाई भी ना मतलब बिल्कुल सेंसेस में रहकर होती होगी, ठीक है। आज वो हो गया आउट ऑफ कंट्रोल, इसलिए उन्होंने थोड़ा शाउट करा, लेकिन उसके पीछे का इंटेंशन क्या था कि उन्हें आपकी परवाह है। अगर आप उनकी बात नहीं सुनोगे तो फिर कैसे काम चलेगा? जब वो आपकी बात सुनते हैं तो आपको भी उनकी सुननी चाहिए ना।
तो बस ये। I hope आपको बहुत अच्छी लगी होगी आज की रीडिंग। अगर अच्छी लगी हो लाइक Subscribe Comment ज़रूर करिएगा। अभी के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री राधे कृष्णा। राधे राधे पालटू। चलिए देखते हैं आज की रीडिंग। Let's see आपके फ्यूचर SPOUSE की Sansein जब आपको बहुत ही करीब से महसूस होंगी तो वो मोमेंट कैसा होगा और ऐसा क्या हो सकता है उस मोमेंट पे। तो बहुत ही रोमांटिक और डीप इंटेंस टॉपिक है ये, रीडिंग है। सबसे पहले आप अपने भगवान जी का नाम ले लीजिए, फिर रीडिंग शुरू करते हैं। एक साथ लेते हैं प्रभु का नाम। Two of Pentacles, Temperance, the Star, the Wheel of Fortune, Three of Wands, King of Cups, Ten of Pentacles, the Death and we have the Chariot. ठीक, लिटरली ये जो रीडिंग है ये इमोशनल हो सकती है थोड़ी सी, क्योंकि इसमें आप खुद इमोशनल हो रखे हो, that's why इस मूड इस मोड में आप मुझे नजर, एनर्जी में नज़र आ रहे हो आप। बात क्या है कि ना, आप कभी-कभी ना अपने आंसू छुपाते होगे इनसे, कभी-कभी क्या ऑलमोस्ट एवरी टाइम। आप किसी, आपको किसी बात का दुख है, कोई पीड़ा है, कोई मन में बात है, नहीं बता रहे हो, खुद ही अंदर अंदर परेशान हो रहे हो। आप चाहते नहीं होगे कि ये आपकी वजह से परेशान होए। तो ऐसे ही ना, एक ही घर में हो आप दोनों, ठीक है, एक ही घर में हो, हो सकता है शादी के बाद की ये बात हो।
एक ही घर में हो और रूम में आए, बड़े खुश होते हुए, चमचमाते हुए, खिलखिलाते हुए, देखा हाथ में दो चीज़ें हैं, एक हाथ में कुछ ग्लास है, एक हाथ में कुछ पेपर है। शायद आपको वेकेशन पे लेकर जाना चाहते हैं और एक हाथ में ग्लास है तो उसमें कुछ शायद आपके लिए बनाकर पी पी कुछ ड्रिंक या कुछ बहुत अच्छी सी शेक बनाकर लेकर आए हैं, ठीक है। पीने की चीज़ है, मतलब ड्रिंक करने की चीज़ है, कुछ पीने की चीज़ है, ड्रिंकिंग वाटर भी हो सकता है <laughs> ठीक है। तो आए और आप ऐसा ना ऐसा परेशान होके बैठे हो, जैसे हम अपना सर पे ऐसा हाथ रख लेते हैं ना ऐसे करके ऐसे बैठे हो, अरे क्या हुआ मेरे परी को? आपको कभी ना परी बोलते होंगे अपनी, या फिर मेरी मेरी जान को क्या हो गया, अरे साइड में से रखा, अरे क्या हुआ? आम, कुछ नहीं, बस ऐसे ही थोड़ा तबीयत ख़राब थी। तबीयत ख़राब है, लो ये पी लो ठीक लगेगा, गर्मी ज़्यादा हो रही है ना इसलिए हो रहा होगा, लो लो ये पी लो। नहीं मेरा कुछ पीने का मन नहीं है, मुझे बस थोड़ा अकेला छोड़ दो। अरे अकेला ऐसे थोड़ी छोड़ दूँगा छोड़ दूँगी, तुम बताओ ना क्या बात है, कोई चीज़ का टेंशन है या एक्चुअल में तबीयत ख़राब है? सच सच बताना, देखो तुम्हें मेरी कसम। अरे यार ये तुम कसम वसम क्यों देते हो? नहीं तुम फिर मेरे को बताती नहीं हो, तुम मेरे को बताते नहीं हो। अगर तुम्हें मुझे ज़िंदा रखना है तो तुम्हें ये कसम पूरी करनी पड़ेगी। <laughs> ठीक है। आप कह रहे हो कुछ नहीं, बस ऐसे ही मन थोड़ा ख़राब हो रहा है। किस बात से मन ख़राब हो रहा है? मुझे डर लग रहा है। क्यों? अगर मैं नहीं कर पाई तो, नहीं कर पाया तो क्या? खुश किसको? कुछ नहीं यार, तुम रहने दो। मुझे ऐसा लग रहा है या तो ना आपको डर लग रहा होगा कि आ, पता नहीं आप इस परिवार में एडजस्ट कर पाओगे कि नहीं, या पता नहीं आप अपने पेरेंट्स को ये प्राउड महसूस करवा भी पाओगे कि आप एक अच्छे हस्बैंड वाइफ बन के आपने दिखाया और आपने ये कर्तव्य, ये रिश्ता निभाया। पता नहीं क्यों आपको एक अचानक डर लग रहा है, अचानक से आप बड़े वो लग रहे हो नर्वस। आज से पहले इतना नर्वस तो उन्होंने कभी आपको अपने फर्स्ट नाइट पे नहीं देखा होगा <laughs> जितना नर्वस आप अभी हो रहे हो। तो यही डायलॉग मारेंगे, यार इतनी नर्वस हो तुम, इतना नर्वस हो तुम, अब फर्स्ट नाइट पे नहीं थे इतना इतना, अरे यार ये कोई मजाक का मूड नहीं है प्लीज़। अच्छा ठीक है, लेकिन ऐसा मन में भाव क्यों आ रहा है? सब लोग तो तुमसे खुश हैं, तुम्हारा परिवार तुमसे खुश है, मैं हूँ, तुम नहीं हो क्या? मैं भी हूँ, लेकिन हाँ ये तो ये लेकिन क्यों है फिर बीच में?
एक बात कहूँ, इस पूरे घर में सब अलग अलग तरीके के प्राणी रह रहे हैं, लेकिन फिर भी फैमिली है ना। फैमिली वही होती है जो एडजस्ट करे, और एडजस्ट भी ऐसा करे कि प्यार भरे रिश्तों में और प्यार आ जाए, ना कि कोई झूठ, फरेब, नफरत। परिवार में जब चार लोग साथ होते हैं तो वो आपस में एडजस्ट करते हैं, एक दूसरे को इज्जत देते हैं, प्यार बढ़ता है। लेकिन अगर अब सब डरने लग जाएं तो ऐसे कैसे काम चलेगा? बच्चे अपने माँ बाप से डरने, माँ बाप अपने बच्चों से वो होने लग जाएं कि हमने ऐसा कुछ बोल दिया तो हमें ऐसा स्टेप उठा लेंगे, बच्चे सोचने लगे कि अगर हमने ये बोल दिया तो मम्मी पापा पता नहीं क्या कर देंगे। देखो ऐसा थोड़ी होता है, तुम्हें इतना नहीं सोचना चाहिए। और बात रही मेरे परिवार की, तो वो सब अपने आप हो जाएगा। जैसे जैसे तुम एडजस्ट करोगे तो वो भी करेंगे, सब हो जाएगा। और एडजस्ट क्या है यार इसमें, एडजस्ट भी कभी कभी हमें वहाँ करना पड़ता है जहाँ पर हम लोगों को अपना नहीं मानते। तो क्या ऐसा कुछ है कि आप कहते हो नहीं ऐसा कुछ नहीं है? अपने मन में ये बात भी मत लाना कि तुम्हारा परिवार या मेरा परिवार से कुछ अलग है, नहीं, दोनों परिवार एक हैं, तो फिर तुम्हें इतना सोचने की ज़रूरत नहीं है। मे बी आप कुछ शेयर करते हो, कुछ ऐसी बात जो आपको हमेशा टॉन्ट पड़ती हो। टॉन्ट मे बी ऐसे कि तुम तुम जहाँ भी जाते हो लड़ाई हो जाती है, ये कुछ टॉन्ट्स आ रही हैं अगर आपको कोई पड़ी है, तुम जहाँ भी जाते हो लड़ाई हो जाती है, तुम हमेशा अपने बारे में सोचते हो, तुम्हारा मुंह कुछ ज़्यादा ही चलता है, तुमसे एक काम ढंग से नहीं होता है, तुम्हें इतना मिला है फिर भी तुम पता नहीं क्यों हमेशा उदास, हमेशा परेशान रहते हो, रहती हो। तुम्हें तो अकेला ही रहना चाहिए। कुछ ऐसे टॉन्ट्स हैं जो आपने कभी सुने होंगे, कभी कभी। ये सब बातें जब आप उन्हें आज बता रहे हो ना, उन्हें बहुत बुरा लग रहा है, बहुत लिटरली वो दिल से बुरा मान रहे हैं कि आप किसने आपको ये इतने कटु वचन बोले हैं। आज अगर वो इंसान मिल जाए ना, उसे वो ज़िंदा खड़ा ना भस्म कर दे। आज उन्हें इतना गुस्सा आ रहा है उस इंसान पे जिसने भी आपको ये बातें बोली हैं। बट उससे भी सबसे पहले वो ये देख रहे हैं कि उन बातों का इफ़ेक्ट आपके माइंड पर, आपके हार्ट पर कितना गहरा पड़ चुका है कि आप अपने आप को इतना अनलकी क्यों समझते हो, इतना बुरा क्यों समझते हो। देखो बुराई हर किसी में होती है, लेकिन ऐसा नहीं कि अगर हमें बुराई है तो हम बुरे हैं। अगर हम बुराई को अपनाते हैं तो हम बुरे हैं, लेकिन अगर हम बुराई को अपनी अच्छाई से हरा देते हैं, obviously we are a good soul. Not pure, pure तो हम भगवान का नाम लेकर हो सकते हैं, but at least we are a good soul. सबका हाथ पकड़ते हैं और कह रहे हैं देखो मेरी तरफ, पहले चूमते हैं आपका हाथ और कहते हैं, अपने दिल पे ऐसा रखते हैं, अपने छाती पर, जिसने भी तुम्हें ये बोला है ना, वो इंसान कभी खुश रह नहीं पाएगा। और दूसरी बात, ऐसे लोगों की बातों ना, बातों को ठीक है हम नहीं इग्नोर कर सकते, कब तक करेंगे, लेकिन अब जब तुम, तुम्हारी ज़िंदगी नई है, मैं हूँ तुम्हारे साथ, तो अगर किसी ने ऐसा बोला ना, तुम्हें मुझसे वादा करना होगा कि अगला मेरा कदम जो भी होगा तो मुझे नहीं रोकोगी, नहीं रोकोगे, चाहे कोई कदम हो मेरा। ना मैं फिर उसकी उम्र देखने वाला, ना उसका औहदा और ना उसके साथ अपना रिश्ता। मेरा जो अगला कदम होगा, अगर किसी ने तुम्हें ऐसा बोला, बहुत बुरा होगा और तुम मुझे नहीं रोकोगी। कह रहे हो नहीं ऐसा नहीं कहते, क्यों ना कहूँ। कभी कभी इस बुरी दुनिया में ना बुरा बनना पड़ता है अपने आप की रक्षा करने के लिए। हिंसा को अगर हिंसा करने से रोका जा सकता है तो करनी चाहिए। जहाँ गलत है उस गलत को रोकना पड़ता है, कभी-कभी निर्दयी बनना पड़ता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम हो जाते हैं। अपना संरक्षण करने के लिए करना पड़ता है। और अगर मैं अभी इतनी आगे ही भी ना सोचूं ना, अभी मैं सिर्फ अगर ये देखूं कि तुम्हारी आंखों में ये आंसू और उस इंसान की वजह से मुझे, मुझे तकलीफ़ होती है कि आंसू पहुंच रहे हैं, कि करीब आ रहे हैं और कह रहे हैं मेरी तरफ देखो। रोती हुई आंखों से जब आप उन्हें देख रहे हो ना, एक वक्त के बाद उनकी आंखों से आंसू निकलने लग जाते हैं, उनकी आंखें लाल हो जाती हैं आपकी आंखों के साथ, और कह रहे हैं आज तो इन आंखों में मैंने आंसू देख लिए, लेकिन आगे से तुमने ऐसे लोगों के लिए नहीं रोना, अपने आँखों को, अपने आप को तकलीफ़ नहीं देनी। मुझसे ये वादा करो। वादा? डेफिनेटली आप उनसे वादा करते हो।
और आपकी भीगी हुई पलकों को बहुत ही प्यार से वो साफ़ करते हैं अपने थम्स से, अपने हाथों से, तो चेहरा पकड़ते हैं। और आपका ना अपने छाती पर आपको लटा लेते हैं बिल्कुल। और पीछे से बहुत प्यार से आपको ऐसा हाथ लगा रहे हैं, चुप करवा रहे हैं आपको। एकदम से आपका हाथ ऐसा पकड़ा, फिर कहा you are strong okay so don't cry अभी बड़ी सी स्माइल दिखाओ। हँसते हो आप। और कह रहे हैं अभी भी आँसू? इन आंसुओं को तो ना रुको। ऐसा पास आए और हल्का सा अपने होठों से छुआ, फिर दूसरी तरफ से छुआ आपके आँसू। लो, अब ये आँसू आएँगे नहीं, ठीक है? नमकीन है तुम्हारे आँसू। <laughs> कुछ भी बोल रहे हो, होते हैं, सबके होते हैं। मैं दोबारा टेस्ट नहीं करना चाहता, नहीं करना चाहती। <laughs> इसलिए मत रोना। इस मोमेंट पे जब वो इतने करीब से उनकी आँखें आपको देख रही होंगी और उनकी साँसें आपके होठों को, आपके फेस को छू रही होंगी, तो वो एक ऐसा मोमेंट होगा जहाँ आपने जिस जैसे पार्टनर के लिए विश करा होगा ना, finally you have found this partner. Finally आपकी ये मुराद पूरी हुई कि आपको एक ऐसा हमसफ़र मिला जो आपकी आँखों में आँसू देखकर ना उसकी आँखों में आँसू आ जाते हैं, आपका दुख देखकर वो खुद तकलीफ़ से भर जाता है। और अगर उनके गुस्से की बात करी जाए then this card is here, देख लो, पढ़ लो क्या है ये कार्ड, ये होगा उनका गुस्सा ख़त्म। इसलिए वो गुस्सा बहुत कम करा करती होंगी, करा करती होंगी। अगर उन्होंने करा बहुत कुछ बिखर जाता होगा, एक को संभालने के चक्कर में बहुत बिखेर देते होंगे। तो इससे आपको एक हिंट मिल सकता है कि आपके साथ अपना जीवन बिताने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकते हैं, जा सकती हैं। अगर कोई आपके ख़िलाफ़ बोले या आपको कुछ चोट पहुँचाए, दिल से या शरीर से, वो नहीं रुकेंगी, वो नहीं रुकेंगी। तो आज का ये टॉपिक था बहुत इंटेंस। I hope आपके, मुझे लग रहा है आपको हीलिंग मिला है, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है आप खो गए थे इस रीडिंग को सुनते हुए ना।
आपको ऐसा पार्टनर मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगी। सब डिज़र्व करते हैं यार, सब डिज़र्व करते हैं ऐसा पार्टनर। कौन है जो डिज़र्व नहीं करता? अच्छा, आप इन रीडिंग्स को सुनते हो, क्या आपको ही नहीं लगता आप डिज़र्व नहीं करते हो? डिज़र्व करते हो, तभी तो ये रीडिंग्स आती हैं। जो कहते हैं ऐसा पार्टनर होता ही नहीं, इट मीन्स आप डिज़र्व नहीं करते। आगे से अगर किसी ने ऐसा बोला ना कि मैं ऐसा पार्टनर डिज़र्व नहीं करती, मतलब मैं ऐसी, ऐसा तो होता ही नहीं है, ये तो सब फिक्शनल है, इट मीन्स आप डिज़र्व ही नहीं करते ऐसा पार्टनर। आप डिज़र्व ही नहीं करते, क्योंकि आप में ये खुद में भाव नहीं है कि आप किसी को इतना प्यार कर सको। प्यार पाने के लिए ना पहले प्यार करना पड़ता है और प्यार दिखाना भी पड़ता है, और सब कुछ फिक्शनल लगता है ना, तो ये ज़िंदगी भी किसी फिक्शन से कम नहीं है। खुद भी तुम फिक्शन से कम नहीं हो। तो आगे से अगर कोई ऐसा बोलता है ना कि ऐसा प्यार नहीं होता, उसे बोल देना मुंह पे, भाई तू खुद प्यार नहीं डिज़र्व करती इसलिए तुझे ऐसा लगता है, तो डिज़र्व ही नहीं करता, तेरी सोच ही घट घटिया है, तेरी सोच ही ख़राब है, तो तेरे को पैसा प्यार मिलेगा भी कैसे? नहीं मिल सकता। जब हमें उम्मीद हो और जब हम खुद अंदर से प्योर हों, हमारे अंदर नहीं लालच हो, तो कहीं ना कहीं कोई अच्छा मिल ही जाता है। ठीक है, मिल ही जाता है। कर्मों का हिसाब तो देखो करना पड़ता है, कर्म के हिसाब कर्म के हिसाब है, लेकिन अगर इस ज़िंदगी में अच्छे थोड़े थोड़े ऐसे कर्म कर लिए जो कृष्ण को समर्पित करें हम, तो कृष्ण अपने भक्त का कभी बुरा नहीं होने देते। सिर्फ कृष्ण ही है जो हमें बुरे से बचा सकते हैं, अन्यथा और कोई नहीं। ना अच्छा कर्म ना बुरा कर्म, सिर्फ कृष्ण के लिए किया गया कर्म हमें बचा सकता है। इस बात को गांठ लगा लो तो देखो आपको बहुत अच्छा पार्टनर मिलेगा, सच में। तो ये थी आज की एक बहुत बड़ी रीडिंग, आपको आपको अच्छी लगी होगी। श्रीमती राधा रानी का संदेश जरूर से देखिएगा। अभी के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री राधे कृष्णा, हरि बोल। जय श्री राधे, हरे कृष्णा। चलिए देखते हैं राधा रानी का संदेश, प्रिया जू का संदेश, हमारी श्यामा जू का संदेश। लेट्स सी. सबसे पहले श्रीमती राधा रानी का नाम तीन बार लेंगे, श्री राधा नाम, फिर उसके बाद शुरू करते हैं, ठीक है। श्री राधा, मुस्कुराते हुए बोलिए, Shri Radha, Shri Radha, Shri Radha. Seven of wands, five of pentacles, knight of wands, ठीक है।
सो बेसिकली ये एक संदेश ऐसा है कि अगर हम लालच का बीज बोते हैं तो लालच पैदा होता है। लालच जब पैदा होता है तो इंसान की वैल्यूज़ गिरती हैं, इंसान खुद नीचे गिरने लग जाता है और इतने अंधकार में गिर जाता है कि उसका लालच उसे ही दीमक की तरह खा जाता है। दीमक होती है ना, जब खा जाती है, पूरा खोखला कर देती है, ऐसा लालच होता है। लालच का बीज बोओगे तो बढ़ते बढ़ते ऐसा लगेगा कि ऊपर जा रहे हो, लेकिन वास्तव में नीचे जा रहे हो और इतने खोखले होते जा रहे हो कि अभी भरोगे नहीं। एक बार खोखले होगे तो भर नहीं सकते हो, एक बार अंधकार में गिर गए तो आ नहीं सकते हो। वहीं अगर दुख का बीज बोओगे तो क्या है कि दुख बढ़ता जाए और ऐसे सीमा से बढ़ेगा, ऐसी गति से बढ़ेगा कि एक वक्त पे जाके बेसहारा हो जाओगे। दुख का मीन्स भौतिक इच्छाओं का बीज अगर बोते हो, भौतिक इच्छाएं से दुख ही तो देती हैं, कलेश ही तो देती हैं। ये इच्छा पूरी नहीं हुई परेशान, पूरी हो गई नहीं मिला उसका तो परेशान, वो मेरे बारे में क्या सोचता है सोचती है तो परेशान, वो मेरा साथ देगा देगी नहीं तो परेशान, अबे परेशान परेशान परेशान। तो दुख का बीज बोओगे, ऐसी सोच का बीज बोओगे तो दुख बढ़ता ही जाएगा। वहीं अगर भक्ति का बीज बोओगे तो भक्ति ऐसी बढ़ेगी, धीरे बढ़ती ना, भक्ति धीरे धीरे बढ़ती है। ये जो दुख और जो लालच है ना, ये बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं, लेकिन जो भक्ति है ना बहुत धीरे बढ़ती है। प्यार धीरे धीरे होता है, इंसान धीरे धीरे सुधरता है, इसीलिए उसे स्मरण धीरे धीरे होता है कि हाँ कृष्ण मेरे प्रभु हैं, मेरे स्वामी हैं, मुझे कृष्ण के बारे में सुनना चाहिए, मुझे भक्ति करनी चाहिए, मेरी, मैं एक आत्मा हूँ, मैं ये जो खुद को देख रहा हूँ एक चेहरे में या फिर इस इस शीशे में, ये मैं नहीं हूँ, मैं तो सिर्फ एक आत्मा हूँ जिसका शरीर हमेशा बदलता रहता है। मेरा शरीर तो हमेशा बदलता रहेगा, लेकिन मैं मैं तो शाश्वत हूँ, मैं तो अजन्मा अविनाशी हूँ। आत्मा का भी कभी जन्म नहीं होता, कभी मृत्यु नहीं होती। इस शरीर का जन्म और मृत्यु होता है। आत्मा भी सच्चिदानंद होती है, लेकिन इस शरीर में आने के बाद अपने वास्तविक स्वभाव को भूल जाती है।
तो अगर हम भक्ति का बीज बोएँगे ना, उसमें मेहनत बहुत लगेगी, क्योंकि उसमें क्या होगा, पहली बात हमारे अंदर की बुराइयाँ ख़त्म होंगी, हमारे अंदर के मल, काम, क्रोध, लोभ, मैं, ठीक है, लालच, ईर्ष्या, जलन, सब कुछ ख़त्म होगा धीरे धीरे। फिर उसके बाद दुख, दुख की भावना, भौतिक इच्छाओं, इच्छाएँ कम होंगी। फिर उसके बाद जब धीरे धीरे हमारा प्लांट बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, उसमें सुंदरता आती जाएगी, वो पोषित होता जाएगा और एक वक्त पे जाके इतना सुंदर हो जाएगा, इतना सुंदर हो जाएगा। देखिए we are the lovers, कि प्रभु से ऐसा प्रेम बढ़ जाएगा कि फिर उसके अलावा किसी और से प्रेम होगा ही नहीं, किसी और किसी इच्छा से प्रेम होगा ही नहीं। जब प्रभु से प्रेम हो गया ना, परमेश्वर श्री कृष्ण से प्रेम हो गया, तो किसी इच्छा से प्रेम नहीं होगा, किसी भौतिक इच्छा से। तो अब आप पे डिपेंड करता है, राधा रानी कहते हैं कि कौन सा बीज बोना है, लालच का, भौतिक इच्छाओं का या भक्ति का। देख लो, it's your choice. ठीक है, लेट्स सी कुछ गिफ्ट देखते हैं माँ की तरफ से आपके लिए। चलिए दोनों कार्ड में से सिलेक्ट कर लीजिए, वन एंड टू। देख लीजिए कौन सा आपको लग रहा है अपनी तरफ बुला रहा है। पॉज कर लीजिएगा, राधा मैया का नाम लीजिए। पहला कार्ड देखें, अलाउइंग एंड, uh, इससे पहले मैं यही देखती हूँ। वही बात है कि जिस चीज़ की आपको आवश्यकता है ना, प्रभु वो आपको देंगे, और जो है आपके पास उसकी रक्षा करेंगे। जो आ रहा है उसे आने दो, जो जा रहा है उसे जाने दो, लेकिन आने जाने के चक्कर में अपनी भक्ति को मत खराब करो, अपनी भक्ति में रहो। सुख आ रहा है आने दो, उससे ज़्यादा प्रभावित मत हो कि भक्ति करना भूल जाओ। दुख, दुख, अ, आ रहा है या दुख जा रहा है या दुख आ रहा है तो उससे ज़्यादा परेशान मत हो, भक्ति मत छोड़ो। भक्ति किसी भी कीमत पे आपको छोड़नी नहीं है। And this is the reality of life कि जब सुख आता है तो हम भगवान को भूलते हैं, जब दुख आता है तो भगवान को कोसते हैं। इसीलिए अपनी भक्ति करो और भक्ति को भगवान को समर्पित करो कि प्रभु मेरा सब कुछ आपको समर्पित है, मेरा सुख दुख सब, और ये जो भक्ति है ये भी आपको समर्पित। क्यों? क्योंकि इस भक्ति से तो प्रभु आप प्रसन्न होंगे, इस भक्ति से तो मेरे अंदर के मल दूर होंगे। ये भक्ति भी आप ही की वजह से है, ये भक्ति भी आप ही की है, ये शरीर भी आपका, ये आत्मा भी आपकी, सब कुछ आपका। ये भाव अपने अंदर लाओ तो क्या होगा, रिटर्न में आपको प्यार मिलेगा। रिटर्न से टू लव, आपको प्यार मिलेगा। जब आप प्रभु को दिल से कुछ ऑफर करते हो ना, तो आपको प्रसाद मिलता है, आपको प्रभु की कृपा मिलती है। लेकिन अगर आप सिर्फ खुद ही अपने पास रखना चाहो कि मैं ही सब भोग लूँ, तो उससे कुछ नहीं मिलेगा, कुछ भी नहीं, दुख के अलावा या लालच के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन जब प्रभु को अर्पित करोगे, प्रभु के लिए कर्म करोगे, प्रभु अपना करा हुआ कर्म प्रभु को अर्पित करोगे, समर्पित करोगे, प्रभु से जुड़ने के लिए भक्ति करोगे, सुख दुख से परेशान नहीं होगे, तो आपको प्रभु प्यार देंगे, कृपा देंगे। राधा रानी के हाथ ना हमेशा ऐसे खुले रहते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि हर एक क्षण में ना उनका भक्त आएगा और वो अपने वो कृपा बरसाएंगी। वो एक भी पल के लिए अपने हाथ बंद नहीं करती, उनकी कृपा वो चलती रहती है, आती रहती है, आती रहती है। और हमें हमेशा इंतज़ार रहता है कि मेरा बच्चा आएगा और मैं उसे उसे आशीर्वाद दूंगी। वो एक भी ऐसा क्षण नहीं छोड़ना चाहती, ऐसा पल नहीं छोड़ना जहाँ जहाँ उनके हाथ बंद हो गए, उनके भक्त को कृपा नहीं मिल सकी, उनकी भक्त को पूरी निरंतर कृपा मिल सके, सततम कृपा मिल सके, निरंतर बिना रुके, तभी वो अपने हाथ ऐसे खुले रखती है। यह है राधा रानी का प्यार और कृष्ण का प्रेम, कृष्ण की भक्ति। कृष्ण भक्ति से ही राधा रानी को प्रसन्न कर सकते हैं। कृष्ण को नहीं समझा, कृष्ण की भक्ति नहीं करी, तो राधा रानी तो कभी हमारी हो ही नहीं सकती, कभी नहीं हो सकती। राधा रानी को स्वयं कृष्ण इतने प्रिय हैं। ठीक है, तो माँ की कृपा आप पे बरसती रहेगी, बस ऐसी कृष्ण भक्ति करते रहिए। राधा रानी भी आप पर अपना आशीर्वाद बनाए रखेंगी। जहाँ कृष्ण है वह राधा अपने आप है। अगर आप कृष्ण को मानते हो, राधा रानी को नहीं मानते, तो आप कृष्ण तक पहुँच ही नहीं सकते, कृष्ण का प्रेम आपको मिल ही नहीं सकता। और अगर आपको राधा रानी को पाना है तो पहले कृष्ण को पाना पड़ेगा, पहले कृष्ण को समझना पड़ेगा। यही हमारा चरम लक्ष्य है, हमारी गवेषणा हमारा लक्ष्य है, गंतव्य है कि हमें पहले कृष्ण को समझना है, फिर उसके बाद राधा रानी तो स्वयं हमें अपना अपना लेंगी, स्वयं। ये था आज का एक बहुत प्यारा संदेश। I hope आपको अब समझ आएगा आपको किस चीज़ का बीज बोना है, वो भक्ति का बीज बोना है जिससे आप यहाँ पहुँच सकें, यहाँ से यहाँ पहुँच सकें। ठीक है, आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक Subscribe Comment ज़रूर करिएगा। अभी के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री राधे, हरि बोल।